बैंगलूरू में खेले गए सिरीज के दूसरे टीट्वेंटी मैच में भी टीम इंडिया के हाथ हार लगी और भारत के टीम ने शुन्य दो से सिरीज गवा दी आस्ट्रेलिया ने 11 साल बाद भारत को T20 फॉर्मैट में हराया और भारत में पहली बार भारत को T20 सीरीज हराई आपको बता दें कि गलन मैक्सवल की शांदार रश्चत के पारी की बदालत यहां पर आस्ट्रेलिया ने 191 रन पूरे शांदार तरीके से चेस किये लेकिन मैच के बीच में कैसा नजारा देखने को मिला जिसने हर किसी की आँखों को नम कर दिया देरसल टीम इंडिया के पूर्फ कप्तान और मौजूदा विकेट कीपर बल्लेबास महेंदर सिंग धोनी जब बल्लेबाजी करने आए तो पूरा स्टेडियम भून जटा दोनी के लिए स्टेड सेट था और दोनी को एक बार फिर अपने फिनिशिंग की भूमी का निपानी थी लेकिन महेंदर सिंग धोनी जिस तरह से वॉक कर रहे हूँ मानो ऐसा कह रहे हूँ कि आज मैं अपना आखरी मैच केल रहा हूँ मैच हारते हाथ दोनी की आँखे नम थी और दोनी काफी जादा परिशान लग रहे थे वैसे भी कयास ये लगाये जा रहे हैं कि महेंदर सिंग्धोनी साल 2019 के बाद सन्यास ले ले लेंगे और भारत को अब कोई T20 सितंबर तक मही खेलना है अब देखना होगा कि क्या महेंदर सिंग्धोनी का ये आखरी मैच है और क्या वो सन्यास का एलान करें नेक्स नाइन स्पोर्ट्स टेस से अब इलाश पांडे के रिखो